हेलो फ्रेंड्स, ACCOUNTING के कुछ इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ये सारे ही न्यूमेरिकल्स आपके एरर रेक्टिफिकेशन के ऊपर है। तो एरर रेक्टिफिकेशन को लेके आपके चार नंबर तक के क्वेश्चंस यानी चार से पाँच नंबर तक के क्वेश्चंस आपके मई जून 2024 में पूछे गए थे। तो आपको आइडिया लग चुका होगा फ्रेंड्स कि एरर रेक्टिफिकेशन कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए। तो एरर रेक्टिफिकेशन के ऊपर मैंने पाँच छह न्यूमेरिकल्स रखे हैं, वो सारे न्यूमेरिकल्स इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे, डिस्कस करेंगे। बट उससे पहले आपको थोड़ा सा जो बेसिक है न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए वो मैं आपको बताऊंगी, ताकि आप इन न्यूमेरिकल्स को बहुत आसानी से सॉल्व कर सकें। तो एक बार अगर आप लोगों का बेसिक क्लियर हो जाएगा तो ये न्यूमेरिकल्स आपके लिए बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएंगे। तो इसको समझने से पहले हमें थोड़ी बहुत एंट्रीज मालूम होनी चाहिए, यानी कि अगर हमें ये न्यूमेरिकल को सॉल्व करना है तो हमें एटलीस्ट बेसिक या three golden rule of ACCOUNTING मालूम होना चाहिए। तो उसी का रिवीजन पहले हम लोग कर लेते हैं, फिर इस न्यूमेरिकल पे हम लोग आ जाएंगे। सो, यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं friends three golden rule of ACCOUNTING। यानी अगर आप लोगों को ये गोल्डन रूल ऑफ ACCOUNTING नहीं मालूम है तो आप एरर रेक्टिफिकेशन के क्वेश्चंस भी नहीं सॉल्व कर सकते। ठीक है, ये तो बहुत ज़रूरी है। ये बिल्कुल वही है कि आपको कोई वर्ड सीखना है तो उसके लिए आप लोगों को एबीसी मालूम होनी चाहिए, तभी आप कोई भी लेटर कोई भी वर्ड समझ सकते हैं। ठीक है, तो सेम वही वाला रूल यहाँ लागू होता है कि अगर आपको एरर रेक्टिफिकेशन करना है तो three golden rule of ACCOUNTING आप लोगों को मालूम होना चाहिए। तो तीन गोल्डन रूल ऑफ ACCOUNTING में पहला आता है आपका फ्रेंड्स पर्सनल अकाउंट, दूसरा आता है हमारा यहाँ पे रियल अकाउंट, और तीसरा है यहाँ पे हमारा नॉमिनल अकाउंट। इन्हीं के गोल्डन रूल लागू होते हैं, यानी जितने भी टाइप के आपके अकाउंट्स होते हैं उसको हम तीन कैटेगरी में बांट सकते हैं। एक है फ्रेंड्स पर्सनल अकाउंट, दूसरा है यहाँ पे हमारा रियल अकाउंट, और तीसरा है नॉमिनल अकाउंट। पर्सनल अकाउंट किसको बोला जाएगा? कोई भी इंडिविजुअल है, मान लीजिए मोहन, सोहन, कोई भी आर्टिफिशियल कंपनी, उन सबको हम लोग पर्सनल अकाउंट की कैटेगरी में रखते हैं, कोई भी इंडिविजुअल। ठीक है, सेकेंड आता है फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा रियल अकाउंट। रियल अकाउंट में क्या चीज़ें होती है? टेंजिबल, ठीक है, जिसको हम टच कर सके, कोई भी चीज़ जो टेंजिबल है, जैसे आपके घर में टीवी है, फ्रिज है, कैश है, इस तरह की चीज़ों को, वस्तुओं को आप रियल अकाउंट में रख सकते हैं। तीसरा आता है नॉमिनल अकाउंट। तो इन दोनों के अलावा जो बच जाता है वो नॉमिनल में आ जाएगा, जैसे आपके खर्चे, आपकी इनकम, तो वो सारा आपका नॉमिनल अकाउंट में हो जाएगा। ठीक है, तो तीन कैटेगरी में हम लोग उसको डिवाइड करते हैं। तो पर्सनल अकाउंट का जो गोल्डन रूल है वो ये बोलता है कि डेबिट द रिसीवर, जिसको रिसीव हो रहा है, जिसको पैसा मिल रहा है उसको डेबिट कीजिए, और क्रेडिट द गिवर। तो पहला जो हमारा पर्सनल रूल है, सॉरी पर्सनल जो अकाउंट है उसका गोल्डन रूल ये बोलता है डेबिट द रिसीवर, यानी जिसको पैसा मिल रहा है उसको डेबिट कीजिए। एग्जाम्पल के तौर पे आपने मोहन को दिए पाँच सौ रुपये, so five hundred given to Mohan, तो इस केस में मोहन को क्या मिल रहा है? पाँच सौ रुपये मिल रहे हैं। तो मोहन कौन है? वो है रिसीवर, उसको पैसा मिल रहा है, तो जो रिसीवर है उसका अकाउंट को डेबिट करेंगे, तो इस केस में मोहन का अकाउंट डेबिट किया जाएगा। एक और एग्जाम्पल कि सोहन ने पाँच सौ रुपये दिए, कंपनी को दिए। सोहन ने पाँच सौ रुपये कंपनी में लगाए या कंपनी को दिए, तो सोहन कौन है? सोहन है गिवर, वो दे रहा है, तो क्रेडिट द गिवर, तो जो देने वाला उसका अकाउंट हमें क्रेडिट करना पड़ेगा। तो इस केस में सोहन का अकाउंट को क्रेडिट किया जाएगा। तो पर्सनल अकाउंट मतलब किसी भी इंडिविजुअल ह्यूमन बीइंग, उसकी अगर बात की जाएगी तो वहां पे आपका पर्सनल अकाउंट का गोल्डन रूल लागू होता है। रूल कहता है डेबिट द रिसीवर, यानी जो पैसा दे रहा है, रिसीवर मतलब जो, सॉरी, जो रिसीव कर रहा है, जो रिसीवर मतलब रिसीवर किसको बोला जाएगा फ्रेंड्स, जो कुछ रिसीव कर रहा हो, जिसको कुछ मिल रहा होगा, सो उसके अकाउंट को हम डेबिट करेंगे। Debit the receiver, credit the giver, तो जो देने वाला है उसको हम क्रेडिट करेंगे। जैसे सोहन ने पाँच सौ रुपये दिए, Sohan given five hundred to company, तो सोहन कौन है? गिवर है, तो इसीलिए सोहन का अकाउंट क्रेडिट किया जाएगा। मोहन ने पाँच सौ रुपये लिए या मोहन को पाँच सौ रुपये ऐसे हमने पेमेंट के तौर पे दिए, तो लेने वाला कौन है, सॉरी रिसीवर कौन है? मोहन, तो इस केस में मोहन का अकाउंट डेबिट हो जाएगा। तो पर्सनल अकाउंट यहाँ पे आपका फ्रेंड्स हो गया। सेकेंड है हमारा रियल अकाउंट। रियल अकाउंट में होता है debit what comes in, debit what comes in, अगर कोई चीज़ आपके पास आ रही है उसको डेबिट कीजिए। क्रेडिट व्हाट गोज आउट, कोई चीज़ आपके पास से जा रही है तो उसको आप क्रेडिट कीजिए। जैसे आपके पास सैलरी मिली, आपको कैश मिला दस हज़ार रुपये सैलरी, तो कैश आपके पास आया, इसलिए कैश अकाउंट को हम डेबिट करेंगे। आपने क्या किया, सैलरी पे की किसी को, ठीक है, तो जब आप पेमेंट करोगे या कोई भी चीज़ अगर आपके पेमेंट वैसे आपके खर्चों में यहाँ पे आ जाएगा, एक्सपेंस में आ जाएगा आपका, तो वहाँ पे नॉमिनल रूल लागू होगा। अगर जैसे आपने एक फर्नीचर परचेज किया, परचेज ऑफ फर्नीचर, तो फर्नीचर आपके पास आया, तो फर्नीचर आपके क्या है, एक असेट है, एक चीज़ है, ठीक है, टेंजिबल असेट है, तो वो रियल वाली कैटेगरी में आ जाएगा। और क्योंकि फर्नीचर आपके पास आ रहा है तो उस केस में रियल अकाउंट का रूल लागू होगा, debit what comes in, furniture account को हम क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। ऐसी कोई चीज़ आपके पास से जा रही होगी कि वी सेल फर्नीचर, हमने फर्नीचर को बेचा, उस केस में फर्नीचर आपके पास से जा रहा है, तो उस केस में हम क्या करेंगे, फर्नीचर अकाउंट को हम क्रेडिट कर देंगे। या इसका एक ऐसा एग्जाम्पल लीजिए कि आपने क्या किया फ्रेंड्स, इस रियल के बहुत सारे एग्जाम्पल्स मिलते हैं, तो इसलिए इसके एक दो एग्जाम्पल्स लेंगे तब हम इसको ज़्यादा सॉल्व कर पाएंगे अच्छी तरह से, ठीक है। तो रियल के हम कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपने क्या किया, एक लाइन है फ्रेंड्स कि सोल्ड फर्नीचर, आपने क्या किया, फर्नीचर बेचा, सोल्ड ओल्ड फर्नीचर की कोई पुराना फर्नीचर आपने बेचा फॉर रुपीज़ टेन थाउजेंड, तो आपने दस हज़ार रुपये से क्या किया, फर्नीचर फॉर कैश रुपीज़ या सीधे लिखा होगा फॉर रुपीज़ टेन थाउजेंड, तो इसकी हमें एंट्री करनी होगी। तो फर्नीचर देखिए, फर्नीचर क्या है, ये एक असेट है, तो कोई भी जो असेट है फ्रेंड्स उस पर हमारा रियल अकाउंट का गोल्डन रूल लागू होता है, ठीक है। कोई भी जो असेट है, टेंजिबल चीज़ है, वहाँ पे हमारा रियल अकाउंट लागू होता है। तो इसका रूल कहता है debit what comes in, credit what goes out. Friends rule तो आपको एज इट इज मेमोराइज करने पड़ेंगे, ठीक है, उसके लिए मैं आपकी हेल्प नहीं कर पाऊंगी, बट हाँ उसकी एंट्रीज में मैं आपकी हेल्प कर पाऊंगी। पर्सनल अकाउंट का रूल है debit the receiver, credit the giver. Real का रूल है debit what comes in, credit what goes out. Nominal का रूल मैं आपको अभी डिस्कस करूंगी, पहले हम इसका रियल के एग्जांपल पे फिर से उसको कंप्लीट करते हैं, ठीक है।
सो रियल का गोल्डन रूल कहता है debit the receive debit what comes in debit what comes in credit what goes out पूरी लाइन है व्हाट कम्स इन कोई चीज़ अगर आ रही है तो डेबिट कीजिए। क्रेडिट किसको करना है? व्हाट गोज आउट अगर कोई चीज़ बाहर जा रही है आउट तो उसको क्रेडिट करना है। ये हमारा रियल अकाउंट का गोल्डन रूल कहता है, ठीक है? सो ये रूल तो आपने याद कर लिया होगा फ्रेंड्स तो इसी रूल के आधार पर हमें इसकी एंट्री करनी है। Sold old furniture for ten thousand तो एक बात बताइए, जब आप फर्नीचर को, यहाँ पे देखिए कौन कौन से अकाउंट इन्वॉल्व होंगे। पहले हमें ये मालूम होना चाहिए कौन कौन से अकाउंट तो देखिए, जब आप फर्नीचर को सोल्ड कर रहे हैं, आप अपने हिसाब से सोचिए कि आपके पास एक पुराना फर्नीचर जिसको आप बेच रहे हैं, पुराना सोफा बेच रहे हैं तो इसमें दो चीज़ें होंगी। एक सोफा जाएगा घर से बाहर, ये है आपका घर। आपके घर में सोफा रखा है बढ़िया से, लेकिन ये पुराना हो गया, ठीक है? तो आप फर्नीचर को सोल्ड कर रहे हैं दस हज़ार से तो इसमें क्या होगा? सोफा जाएगा बाहर, आउट, सोफा क्या हो गया? आउट। और जिसको भी आपने दिया होगा सोफा, मान लीजिए किसी ने पुराना आपसे खरीदा, तो वो क्या करेगा, आपको दस हज़ार देगा। तो कैश क्या होगा? इन। दस हज़ार क्या है आपके पास आएँगे, कैश आपको मिलेगा। तो कैश हो रहा है इन और सोफा हो रहा है आउट, ठीक है फ्रेंड्स। तो सिंपल सी एंट्री होगी आपके घर में। दो चीज़ें दो चीज़ें प्रभावित होगी इस बात से जब आप सोफा बेचोगे। एक तो सोफा घर से गायब और कैश घर के अंदर, ये दो एंट्री होगी। तो सोफा घर के बाहर आउट, तो जो चीज़ आउट हो रही है उसको क्या बोल, उसको क्या करना है? क्रेडिट। तो सोफा वाले अकाउंट को करना है क्रेडिट। और जो चीज़ कम सीन आ रही है, जो अंदर आ रही है, उसको करना है डेबिट। तो कैश अंदर आ रहा है ना, तो कैश को करना है डेबिट। हमेशा से एंट्री ऐसी की जाती है फ्रेंड्स, पहले डेबिट की की जाती है और फिर नीचे टू लगा के क्रेडिट की की जाती है। डेबिट को यहाँ से लिखते हैं और क्रेडिट को थोड़ा बगल में, इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है। तो ये एंट्री कैसी हो जाएगी, डेबिट किसको करना है, हमेशा पहले ऊपर डेबिट की एंट्री होती है और फिर नीचे क्रेडिट की एंट्री की जाती है। डेबिट का जैसे मान लीजिए आप लिख रहे हैं सोफा अकाउंट डेबिट, ठीक है, तो यहाँ पे सॉरी आप, आप लिख रहे हैं कैश अकाउंट डेबिट, तो यहाँ पे क्या होगा फ्रेंड्स, कैश अकाउंट, क्योंकि कैश मिल रहा है ना, तो उसको लिखने का तरीका होगा cash account debit to furniture. इसका लिखने का तरीका ऐसा होता है, जो डेबिट है कौन सा कैश अकाउंट हो रहा है, तो कैश अकाउंट के पीछे डीआर लगाना है, और क्रेडिट क्या हो रहा है, फर्नीचर, तो क्रेडिट को ऐसे सीआर कहीं लिखना नहीं है, उसके लिए टू बहुत है, उसको थोड़ा सा स्पेस देके टू लिखना है। यहाँ पे डेबिट की एंट्री होगी, यहाँ पे क्रेडिट की एंट्री होगी। कितना है, दस हजार रुपये। तो इस तरह से जैसे हर चीज़ का फॉर्मेट होता है ना, तो ऐसे ही इन एंट्रीज को लिखने का फॉर्मेट रहता है फ्रेंड्स। तो cash account debit to furniture, और यहाँ पे डेबिट वाली एंट्री आ जाएगी और यहाँ पे थोड़ा स्पेस छोड़ के क्रेडिट की एंट्री आ जाएगी, ठीक है, ये एंट्री आपकी। तो वैसे हमें करना तो रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर है, पर इन चीज़ों को बेसिक को समझे बिना आप बिल्कुल भी उन एरर्स को कर ही नहीं सकते। ये सबसे बेसिक है, इसके बिना आप नहीं इसको समझ पाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसलिए मैंने आपको रियल अकाउंट की एक एंट्री बताई कि किस तरह से ये एंट्रीज की जाती है। चलिए अब हम लास्ट और नॉमिनल अकाउंट को भी समझते हैं। जो भी आपके एक्सपेंस खर्चे होंगे, जैसे आप कुछ सैलरी पे कर रहे हैं, वेजेस, ये सब आपके क्या खर्चे हैं, आप कुछ सेल्स कर रहे हैं, ये सब क्या आपकी इनकम है, तो आपके जो खर्चे और इनकम है उसकी बातें नॉमिनल अकाउंट में की जाती है।
इसका रूल कहता है डेबिट ऑल एक्सपेंस, आपके जो भी खर्चे हो रहे हैं या जो भी आपके कुछ लॉसेस हो गए, मान लीजिए बिजनेस में लॉस हो गया तो उसको आपको डेबिट करना है। Credit all income and gain, जो भी आपकी कमाई हो रही है उसको क्रेडिट करना है, ठीक है। तो ये कौन सा रूल बोलता है, ये बोलता है हमारा nominal rule of account, debit all expense and losses, credit all income and gains. बस इस चीज़ को आप ऐसे ही याद कीजिए, तीनों गोल्डन रूल्स आप याद रखिए, उसकी हेल्प से आप आसानी से रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर को कर पाएंगे। एक बार थोड़ा सा रिवाइज करेंगे फ्रेंड्स। पर्सनल अकाउंट का रूल बोलता है debit the receiver, credit the giver. Real account का रूल कहता है debit what comes in, credit what goes out. और नॉमिनल अकाउंट का रूल हमारा ये बोलता है फ्रेंड्स की debit all expense and losses, जो भी एक्सपेंस हो रहा है, लॉस हो रहा है आपको, उसको डेबिट कर दीजिए। Credit all income and gain, जो भी आपकी इनकम हो रही है उसको क्रेडिट कर दीजिए। एक्सपेंस हमारे खर्चे क्या हो सकते हैं, जैसे कुछ आपने सैलरी पे की, कुछ वेजेस पे किया, ठीक है, जहाँ भी आपके पैसे खर्च हो गए, जिसको आप बोलते हो ना मेरा खर्चा हो गया, बहुत एक्सपेंस हो गया, मुझे बहुत लॉस हो गया, तो उन सब की एंट्री आप डेबिट में दिखाएंगे। और इसके अलावा जो भी आपकी इनकम हुई, कुछ आपने सेल्स करके अर्न किया, कुछ भी जिससे आपको फायदा हुआ, प्रॉफिट हुआ, उसकी एंट्री आप यहाँ क्रेडिट में दिखाएंगे, ठीक है। तो ये हमारे three golden rule of accounting हो चुके हैं। अब हम हमारे रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर के ऊपर आ जाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या करना है, जो भी आपको रेक्टिफाई करना है उससे पहले आपको ये जो मैंने आपको एंट्री सिखाई है ऐसे करके आपको एंट्री लिखनी पड़ेगी। जैसे ये मैंने आपको एंट्री बताना, इसको लिखने के बाद ही आप एरर को रेक्टिफाई कर पाओगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं कैसे इसको करना है। सो, ये क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पहले कुछ सिंपल क्वेश्चंस रखेंगे और फिर कुछ डिफिकल्ट वाले भी रखेंगे। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा सिंपल है, ये आपके लिए ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। So rectify the following errors. Rupees twenty five thousand paid for laptop charge to office expense account. तो देखिए आपने क्या किया, पच्चीस हज़ार रुपये कैश दिए laptop के लिए, उसको आपने ऑफिस एक्सपेंस अकाउंट में इसको एंटर को शो किया। तो यहाँ पे हमें एक काम करना है फ्रेंड्स, करेक्ट एंट्री लिखनी है, फिर रॉन्ग एंट्री, और फिर हम क्या करेंगे उसको रेक्टिफाई करेंगे। तो करेक्ट एंट्री क्या होगी कि आपने क्या किया, पच्चीस हज़ार पे करके एक laptop को खरीदा, तो आपके पास से क्या हुआ होगा, ये आप हैं, आपका घर है ये, आपने क्या किया होगा, पच्चीस हज़ार पे किया होगा, तो जो कैश आपके घर से पच्चीस हज़ार रुपये बाहर चले गए होंगे, ठीक है, ये आउट आउट हो रहा है और laptop घर के अंदर आ रहा है, ये laptop है आपके घर के इन आ रहा है। क्योंकि laptop और कैश दोनों ही हमारे रियल अकाउंट है, दोनों ही असेट्स है, तो असेट के लिए हमेशा जो है रियल अकाउंट का रूल लागू होता है। और रियल अकाउंट का रूल बोलता है कि थ्री गोल्डन और रूल ऑफ अकाउंटिंग में जो सेकंड है वो रियल अकाउंट है फ्रेंड्स। रियल अकाउंट का रूल बोलता है डेबिट what comes in, अगर कुछ आ रहा है, इन हो रहा है तो डेबिट करो, अगर आउट हो रहा है, कुछ जा रहा है तो क्रेडिट करो, ठीक है। तो यहाँ पे बताइए जब पच्चीस हज़ार आप पे कर रहे हैं तो इन कौन हो रहा है, आउट कौन हो रहा है, तो यहाँ पे laptop जो है वो इन हो रहा है, तो laptop इन हो रहा है तो जो इन हो रहा है उस अकाउंट को डेबिट करना पड़ेगा। तो laptop का जो अकाउंट है वो हो जाएगा यहाँ पे डेबिट।
और आउट कौन हो रहा है, कैश जा रहा है, क्योंकि फ्री का नहीं बल्कि कैश दे के laptop मिल रहा है, तो पच्चीस हज़ार रुपये हो रहे हैं आउट, क्योंकि पच्चीस हज़ार रुपये हो रहे हैं आउट तो laptop का अकाउंट आपको क्रेडिट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे एंट्री हो जाएगी, सॉरी कैश अकाउंट आपको क्रेडिट करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स इसकी एंट्री हो जाएगी, करेक्ट एंट्री होगी laptop account, laptop account debit to cash, क्योंकि कैश जा रहा है ना तो ये क्रेडिट हो रहा है। तो उसको लिखने का तरीका भी मैंने आपको बताया था फ्रेंड्स कैसे लिखना है। laptop जो डेबिट हो रहा है उसको पहले लिख लीजिए, laptop वाला डेबिट हो रहा है ना, देखिए डेबिट, डेबिट हो रहा है laptop वाला, तो जो डेबिट हो रहा है उसको पहले लिख लीजिए, उसके पीछे डी आर लगा दीजिए, डेबिट को शॉर्ट में ऐसे डी आर बोलते हैं, ठीक है। फिर उसी के नीचे वाली लाइन में थोड़ा सा जगह छोड़ के, थोड़ी सी जगह छोड़ के यहाँ पे क्रेडिट, जैसे डेबिट को डी आर लिखते हैं ना, ऐसे क्रेडिट को सी आर ऐसे कुछ नहीं लिखते, उसके बाद हम नीचे ऐसे टू लिखते हैं, ठीक है। इसका मतलब है ये क्रेडिट एंट्री हो रही है नीचे। फिर उसके बदले कौन सा क्रेडिट हो रहा है, कैश जा रहा है ना, तो कैश क्रेडिट हो रहा है, कैश करके। फिर कितने का हो रहा है, पच्चीस हज़ार का, तो उसको लिखने का तरीका यहाँ पे लिख देंगे पच्चीस हज़ार और यहाँ पे थोड़ी सी जगह छोड़ के लिख देंगे पच्चीस हज़ार। इसका मतलब है ये एंट्री ये है, ये एंट्री ये, इस तरीके से उसको लिखा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो पच्चीस हज़ार पेड फॉर laptop, तो यानी अगर हमने पच्चीस हज़ार laptop के लिए पे किए तो इसमें एक चीज़ अंदर जा रही है, एक चीज़ बाहर आ रही है। इसमें आपका पच्चीस हज़ार जो कैश है वो क्या हो रहा है, कैश आपका जा रहा है और laptop आपके पास आ रहा है। तो जो चीज़ इन होगी, जो आपके पास आएगी वो होगा डेबिट, और जो आपके पास से जाएगी वो होगा यहाँ पे क्रेडिट, ठीक है। ये हमारा, पर ये तो हमारा second golden rule of accounting है जिसको हम बोलते हैं रियल, रियल अकाउंट्स। तो हम रियल अकाउंट का ये रूल क्यों लगा रहे हैं, जो रियल अकाउंट है वही तो बोलते हैं ना, debit what comes in credit what goes out. हम रियल अकाउंट का रूल क्यों लगा रहे हैं, वो हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं फ्रेंड्स क्योंकि ये है एक असेट, ये जो है असेट, जैसे आपका laptop भी एक असेट है, पैसा भी एक असेट है, तो असेट चीज़ क्या होती है जिसके हम मालिक है, जिसको हम जैसे चाहे इस्तेमाल कर सकते हैं, तो ये हमारी असेट होती है। तो असेट हमेशा रियल अकाउंट का ही रूल लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे एंट्री हो चुकी है laptop account debit to cash account credit, लेकिन यहाँ पे गलती क्या हो गई, charge to office expense account. तो यहाँ पे इन्होंने क्या कर दिया, laptop अकाउंट को डेबिट करने के बदले जो गलती एंट्री में क्या कर दिया, जो ऑफिस एक्सपेंस है, एक्सपेंस क्या है, ये हमारे खर्चे हैं, इसके लिए अब हमारा कौन सा रूल लागू होगा, तीसरा नॉमिनल अकाउंट। तो जो तीसरा गोल्डन रूल है नॉमिनल अकाउंट, वहां पे क्या रूल लागू होता है, खर्चे हो रहे हैं। सो रूल कहता है debit all expense and losses, credit all income and gain. तो यहाँ पे इनकम की तो कोई बात ही नहीं हो रही, तो क्रेडिट का रूल नहीं बल्कि सिर्फ डेबिट का रूल लगेगा, debit all expense and losses. तो एक्सपेंस अकाउंट को क्या कर दिया, डेबिट कर दिया। तो यहाँ पे क्या होगी, रॉन्ग एंट्री में क्या किया, ऑफिस अकाउंट सॉरी laptop के बदले ऑफिस एक्सपेंस अकाउंट को डेबिट कर दिया और कैश तो आपका क्रेडिट में ही है। तो ये हो गया पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार। तो ये हमने रॉन्ग एंट्री भी लिख दी, करेक्ट एंट्री यहाँ पे लिख दी गई है, राइट साइड में रॉन्ग एंट्री है। अब इसका हमें करेक्शन करना है, तो करेक्शन किस चीज़ को करते हैं, जो चीज़ सही है उसको तो ऐसे ही रहने देंगे, जो गलत है उसको हम करेक्ट कर लेंगे। जैसे देखिए कैश और कैश, यहाँ पे तो कोई इशू नहीं है, कैश और कैश तो आपका सही है, तो इसको कुछ भी गलत करने का जरूरत नहीं है। अब देखिए ये रॉन्ग एंट्री क्या है, ऑफिस अकाउंट हो गया डेबिट, कैश से तो कैश मैच करके कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऑफिस अकाउंट हो चुका है डेबिट, उसको करेक्ट करना ये तो रॉन्ग है ना, तो इसको करेक्ट कैसे करेंगे, डेबिट को करेक्ट करने का तरीका उसको क्रेडिट में डाल दो। तो ये तो पहले से करेक्ट था, तो इसको ऐसे लिखेंगे laptop account, laptop account डेबिट कितना? पच्चीस हज़ार टू, क्योंकि ये जो ऑफिस एक्सपेंस है ये डेबिट है और ये हमने एंट्री रॉन्ग कर रखी है, तो इसको हम क्या कर देंगे, जो डेबिट है उसको करेक्ट करने के लिए उसको क्रेडिट कर देंगे, ठीक है। सो जैसे प्लस है, गलती से प्लस कर दिया तो उसको माइनस कर दीजिए, ठीक हो जाएगा। जैसे कहीं पे आपने गलती से सौ जोड़ दिए तो उसको ठीक करने के लिए, रेक्टिफाई के लिए क्या करोगे, जहाँ गलती से सौ जोड़ दिए तो माइनस सौ हो जाएगा। या कई बार दुकान वाले को हम गलती से, दुकान वाले, दुकान वाला हमें गलती से कम पैसे दे देता है तो हम उसको कैसे रेक्टिफाई करते हैं, जितना पैसा कम है उसको देके हम उसको रेक्टिफाई करते हैं। तो सेम ऐसे यहाँ भी होगा कि ऑफिस एक्सपेंस अकाउंट फ्रेंड्स आपका डेबिट हो रहा है तो उसका रेक्टिफिकेशन उसको क्रेडिट कर दीजिए। क्रेडिट के लिए सी आर तो नहीं लिखते, सर टू लिख के ऑफिस एक्सपेंस लिखते हैं और थोड़ी सी जगह छोड़कर यहाँ पे पच्चीस हज़ार की एंट्री हो जाएगी। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपका रेक्टिफिकेशन हो जाएगा। साइड में आप नरेशन भी लिख सकते हैं कि रेक्टिफिकेशन ऑफ, रेक्टिफिकेशन ऑफ किसका हम रेक्टिफिकेशन कर रहे हैं, ये जो आपका ऑफिस एक्सपेंस अकाउंट है, rectification of office expense account debited for laptop purchase by cash, ऐसे करके आप नरेशन भी लिख सकते हैं। बट हमारा जो एग्जाम है jaiib, वहाँ पे इतना कुछ नरेशन ये सब ज़्यादा नहीं पूछते, बस आपकी एंट्रीज को पूछते हैं। तो laptop account debit to office account credit, ये आपका करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा, ठीक है। तो एक आपका रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर के ऊपर एक न्यूमेरिकल आपका हो चुका है। इसको थोड़ा सा फ्रंट रिवाइज करते हैं। देखिए हुआ क्या, पच्चीस हज़ार हमने laptop के लिए दिए और वो हमारे ऑफिस एक्सपेंस अकाउंट में उसकी एंट्री शो कर रहा है। तो पच्चीस हज़ार आपने laptop के लिए दिए तो पहले आपको उसकी एंट्री करनी होगी। तो पहले हमें करेक्ट एंट्री लिखना होगा, फिर रॉन्ग लिखना होगा और फिर हम मैच करके, जो मैच कर रहा है उसका तो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कैश यहाँ पे क्रेडिट साइड आ रहा है, यहाँ भी क्रेडिट, तो मैच करके तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये जो ऑफिस एक्सपेंस है ये एक रॉन्ग चीज़ है, इसको चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमने शुरुआत कैसे की फ्रेंड्स, पहले हमने सही एंट्री लिखने की कोशिश की। तो पच्चीस हज़ार जब आप laptop के लिए देंगे तो पच्चीस हज़ार जाएंगे बाहर और laptop आएगा इन। तो जो इन आता है उसको हम डेबिट करते हैं और जो आउट हो रहा है उसको हम क्रेडिट करते हैं, ठीक है। तो रूल कहता है कि पहले डेबिट की एंट्री करो और नीचे टू लगा के क्रेडिट की एंट्री करनी है। तो इसमें डेबिट क्या हो रहा है, laptop, क्रेडिट हो, क्रेडिट हो रहा है कैश। तो हमने लिखा laptop अकाउंट डेबिट कितने से, पच्चीस हज़ार टू कैश यानी क्रेडिट पच्चीस हज़ार। तो ये एंट्री होगी करेक्ट। अब इसमें हुआ क्या कि charge to office expense account, यानी लिखना चाहिए था laptop अकाउंट पे, पर आपने ऑफिस एक्सपेंस पे एंट्री कर दी, उस अकाउंट पे आपने इसकी एंट्री कर दी, ठीक है। तो ऑफिस एक्सपेंस अकाउंट, ये सभी अलग अलग अकाउंट क्या होते हैं फ्रेंड्स, जैसे मान लीजिए अलग अलग स्कूल्स में पहली क्लास के बच्चे, दूसरी क्लास के बच्चे, सबका अलग अलग रजिस्टर होता है ना, अटेंडेंस रजिस्टर। कोई बच्चा आएगा तो उसकी उसी क्लास में अटेंडेंस रजिस्टर लगाई जाती है। laptop समझ लीजिए क्लास वन है और एक्सपेंस समझ लीजिए क्लास टू है, तो क्लास वन के बच्चे की एंट्री आपने क्लास टू वाले रजिस्टर में कर दी, तो इस तरह से आपने गलती कर दी, तो उसको ठीक करना पड़ेगा, ठीक है। वही इस तरह से यहाँ पे किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए होगा क्या कि ऑफिस एक्सपेंस में आपने कर दिया, तो एक्सपेंस क्या है, ये हमारा खर्चा है। तो खर्चे के लिए हमारा जो तीसरा गोल्डन रूल है जिसको हम बोलते हैं नॉमिनल रूल, वो लागू होगा। वो कहता है debit all expense and losses, credit all income and gain. तो यहाँ पे तो laptop खरीद रही है, क्या है हमारे लिए खर्चा है, ये क्या है, एक्सपेंस है। तो एक्सपेंस क्या है आपके लिए? खर्चा है ये, ठीक है। खर्चा है तो क्या हम एंट्री करेंगे? खर्चा हमारे लिए डेबिट होता है, क्योंकि नॉमिनल का रूल है debit all expense and losses, credit all income and gains. तो ये हमारा खर्चा हो रहा है तो ये हमारी एक्सपेंस हो रही है, तो हमारी एंट्री डेबिट में होगी एक्सपेंस की। तो ऑफिस एक्सपेंस डेबिट हुआ और किससे? कैश से, तो टू कैश आपका क्रेडिट हुआ। फिर यहाँ पे टू कैश है, यहाँ पे टू कैश है तो मैच कर गया। ये रॉन्ग एंट्री मैच नहीं की, जो ऑफिस एक्सपेंस है ये मैच नहीं किया, ये गलत है। इसको ठीक करने का तरीका है, ये क्या हो रहा है, डेबिट, इसको क्रेडिट कर दीजिए। ये एंट्री तो ठीक है, इसको एज इट इज लिखेंगे, और ये तो मैच हो गया, जो मैच हो गया उसको कट कर दीजिए, और ये जो आपका डेबिट है इसको क्रेडिट कर देंगे। तो क्रेडिट करने का तरीका क्या है, टू करके नीचे लिखना होता है, क्योंकि डेबिट ऊपर आता है और क्रेडिट का एंट्री टू करके ऐसे लिखा जाता है। तो टू ऑफिस एक्सपेंस ऐसे हम लिखेंगे और पच्चीस हज़ार और पच्चीस हज़ार, तो इस तरह से आपका एंट्री हो जाएगा। हमेशा से इस तरह के क्वेश्चन में थोड़ा सा बहुत जो बेसिक है वो लिखने का भी हमें मालूम होना चाहिए फ्रेंड्स। कोई अकाउंट मान लीजिए डेबिट हो रहा है, तो मान लीजिए मोहन अकाउंट डेबिट हो रहा है, ठीक है, तो ऐसे लिखना है मोहन अकाउंट करके ऐसे डीआर लगाना, तो डीआर का मतलब ये डेबिट हो रहा है। मान लीजिए कैश अकाउंट क्रेडिट हो रहा है, मान लीजिए कैश अकाउंट हो रहा है क्रेडिट, ये हो रहा है मान लीजिए डेबिट और ये हो रहा है मान लीजिए क्रेडिट, तो कैश अकाउंट हो रहा है क्रेडिट, तो इसको लिखने का तरीका, जैसे डेबिट को लिखने के लिए तो यहाँ पे डीआर लगाया, क्रेडिट को लिखने का तरीका यहाँ पे थोड़ा सा जगह छोड़ना, स्पेस देने का, स्पेस देने के बाद यहाँ टू लिखना, कौन हो रहा है कैश, कैश हो रहा है क्रेडिट, तो ऐसा लिखना। तो इसका मतलब है डीआर को देख के पता लगा कि मोहन अकाउंट डेबिट हो रहा है और इस टू को देख के पता लगा कैश अकाउंट क्रेडिट हो रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं कि डीआर सीआर इस तरह से नहीं लिखा जाता है फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा बेसिक है जो हमें मालूम रहना चाहिए। फिर जो डीआर की एंट्रीज को यहाँ लिखना है, मान लीजिए कितने से हो रहा है, मान लीजिए पाँच पाँच हज़ार रुपये से हो रहा है ये, तो डीआर की एंट्री पहले थोड़ा पहले लिखेंगे। अगर आपकी टेबल है तो ऐसे मान सकते हैं डीआर की एंट्री इधर होगी और क्रेडिट की एंट्री टेबल की नेक्स्ट वाले कॉलम में होगी, पाँच हज़ार रुपये, इस तरह से इसको लिखा जाता है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत लिखने से आपको आइडिया लग चुका होगा कि किस तरह से डेबिट और क्रेडिट को लिखा जाता है। तो डेबिट को जिसको भी डेबिट होना है उसका नाम लिख के पीछे से डीआर, जिसको भी क्रेडिट होना है उसके नाम से पहले टू लगाना है। फिर डेबिट की एंट्री पहले कॉलम में, क्रेडिट की एंट्री सेकेंड वाले कॉलम में की जाती है। सो उसी हिसाब से ही आपका पहला न्यूमेरिकल यहाँ पे कंप्लीट इसमें हो चुका है। एक दो न्यूमेरिकल्स और देखते हैं, फिर एक और एक दो डिफिकल्ट वाले भी देखेंगे। रेक्टिफाई द फॉलोइंग एरर्स, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका। यहाँ पे बोला गया है five thousand paid for purchase of machinery. तो आपने क्या किया कि पाँच हज़ार रुपये दिए मशीनरी परचेस करने के लिए। तो यहाँ पे दो चीज़ें इन्वॉल्व हुई है, एक तो पाँच हज़ार रुपये आपने पे किए, एक तो पाँच हज़ार का कैश इन्वॉल्व हुआ और दूसरा मशीन इन्वॉल्व हुई, मशीन अकाउंट, ठीक है। तो हमें करना क्या है, देखिए, तो जब भी आप कोई मशीन परचेस करते हैं पाँच हज़ार रुपये कैश देके, तो आपका मान लीजिए घर है, ये कौन सी मशीन है कुछ लिखा नहीं है, कोई भी मशीन हो सकती है, फैक्ट्री की कोई मशीन हो सकती है, तो पाँच हज़ार रुपये पेड किए हैं, तो यानी यहाँ पे मशीन क्या है फ्रेंड्स, ये आपका एक असेट है। तो असेट है तो कौन सा रूल लागू होगा, रियल अकाउंट का।
जो सेकंड है ना हमारा गोल्डन अकाउंट, उसका रियल अकाउंट कहता है डेबिट व्हाट कम्स इन, अगर कुछ आ रहा है तो उसको डेबिट कीजिए, अगर कुछ जा रहा है, कुछ आउट हो रहा है तो उसको क्रेडिट कीजिए। यही तो रूल बोलता है ना friends, debit what comes in, credit what goes out. तो यहाँ पे हमें देखना पड़ेगा कि कुछ जा रहा है, कुछ आ रहा है। देखिए मशीन भी एक असेट है और पाँच हज़ार रुपये जो कैश के वो भी असेट है, तो दोनों ही असेट है, तो दोनों ही जगह पे यहाँ और यहाँ दोनों जगह पे रियल अकाउंट का ही रूल लागू होगा। तो होगा क्या, पाँच हज़ार की आपने मशीन परचेज की है, तो आपके घर में कौन आ रहा है, आपके घर में मशीन आ रही है, मशीन आपके घर पे आ रही है, मशीन क्या जा रहा है, कैश जा रहा है, कितना जा रहा है, पाँच हज़ार का कैश जा रहा है। तो यहाँ पे आउट क्या हो रहा है, कैश, और इन क्या हो रही है, मशीन। तो जो इन हो रही है उसको क्या करेंगे, डेबिट, तो मशीन अकाउंट होगा डेबिट, और जो आउट हो रहा है कैश उसको करेंगे क्रेडिट, ठीक है। तो लिखने का तरीका क्या था, जो डेबिट है उसको पहले लिखना है फ्रेंड्स, तो मशीन को ऐसे लिखना है, पहले हमें करेक्ट एंट्री लिखनी है, तो ऐसे लिखेंगे मशीन अकाउंट डेबिट के लिए पीछे से डी आर लिखते हैं, ठीक है। और फिर कैश अकाउंट हो रहा है क्रेडिट, थोड़ी सी जगह छोड़ के यहाँ पे टू कैश ऐसे लिखेंगे, to cash account, machine account debit to cash account. कितने से हो रहा है, पाँच हज़ार से, तो इसकी एंट्री यहाँ पे करेंगे और इसकी एंट्री एक स्पेस छोड़ के यहाँ पे ऐसे की जाएगी, क्योंकि अगर टेबल भी बनना है तो सीधे सीधे टेबल बनेगी, ये इसका है, ये इसका है, ठीक है, इस तरह से इसको लिखा जाता है। तो हमने करेक्ट एंट्री तो कर ली है फ्रेंड्स, अब हमारा काम है रॉन्ग एंट्री देखना। यहाँ पे एंट्री ऐसी होनी चाहिए थी, अगर ऐसा होता तो बिल्कुल सही होता, बट हुआ क्या, has been charge to purchase account, तो इसका जो एंट्री है परचेस अकाउंट में कर दिया गया। परचेस, परचेस क्या है, जैसे आप कुछ भी परचेस कर रहे हैं तो परचेस आपके लिए क्या है, परचेस आपके लिए खर्चा है। परचेस जैसे आप कुछ भी परचेसेस कर रहे हैं ये आपके लिए खर्चा है, ये आपके लिए एक्सपेंस है। जैसे आप कुछ दिवाली है तो कुछ आप स्वीट्स परचेस कर रहे हो या फिर कुछ भी आप परचेस कर रहे हो, तो परचेस हमेशा आपके लिए, कुछ भी आप परचेस कर रहे हो तो वो सब आपके लिए क्या होगा, खर्चा होगा, एक्सपेंस होगा। तो इसीलिए जो है एक्सपेंस के लिए जो तीसरा गोल्डन रूल है नॉमिनल वाला रूल लागू होता है। नॉमिनल रूल क्या कहता है कि debit all expense and losses, जो भी एक्सपेंस है, जो भी खर्च है उसको डेबिट कीजिए, कुछ भी इनकम है तो उसको क्रेडिट कीजिए, इनकम एंड गेन को। तो यहाँ पे तो कोई इनकम की बात ही नहीं हो रही, तो क्रेडिट का तो लॉजिक ही नहीं है। डेबिट अकाउंट जो है आपका एक्सपेंस अकाउंट, सॉरी परचेस जो है वो हमारा डेबिट हो जाएगा और कैश तो आपका है ही, ठीक है। यानी मशीनरी के बदले परचेस अकाउंट में हमने डेबिट में एंट्री कर दी। तो रॉन्ग एंट्री क्या है फ्रेंड्स, रॉन्ग एंट्री है आपका परचेस अकाउंट आपने कर दिया डेबिट और टू कैश, कितने से, सेम अमाउंट से, पाँच हज़ार से, पाँच के पाँच के, ठीक है, पाँच हज़ार। अब इसको रेक्टिफाई करना है, कैसे करेंगे देखिए, टू कैश यहाँ पे भी क्रेडिट साइड है, यहाँ पे भी क्रेडिट साइड है, तो कोई दिक्कत नहीं, ये एंट्री बिल्कुल सही है। अब हमारा एक एक गलती है ये कि परचेस अकाउंट डेबिट है, इसको ठीक करना पड़ेगा। तो ठीक करने का तरीका क्या है, क्योंकि ये तो रॉन्ग है ना, रॉन्ग में दो है, एक ये है एक ये, तो कैश तो कैश तो मैच कर गया, यानी फिफ्टी परसेंट मिस्टेक है वो है परचेस अकाउंट में। तो परचेस अकाउंट है आपका डेबिट, इसको रेक्टिफाई कैसे करेंगे फ्रेंड्स, इसको हम कर देंगे क्रेडिट। तो कोई भी जो गलती है, डेबिट की साइड गलती है तो उसको क्रेडिट कर देंगे, अगर क्रेडिट की साइड गलती होती है तो उसको डेबिट कर देते हैं, बस इतना ही काम है और कुछ नहीं है। तो परचेस अकाउंट यहाँ पे हमारा डेबिट, इसको हम करेंगे क्रेडिट। इस एंट्री को एज इट इज लिख लेंगे friends, machine account debit five thousand as it is रहेगा और जो आपका परचेस अकाउंट था डेबिट उसको हम क्रेडिट करेंगे। सो टू परचेस अकाउंट कितना हो जाएगा? पाँच हज़ार। और फिर हम नरेशन भी लिख देंगे कि rectification of purchase account for purchase of machinery, ठीक है, ऐसे लिख देंगे कि रेक्टिफाई कर लिया हमने मशीनरी परचेस के लिए जो एंट्री था। बस आपके जो ऑप्शंस होते हैं ना चार, उसमें ऐसे ही होते हैं कि machine account debit by purchase account credit, ये रेक्टिफिकेशन होगा, या ऐसे तीन चार ऑप्शंस हो गए। तो जहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिखेगा कि machine account debit by purchase account credit, वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो रेक्टिफिकेशन के ऊपर फ्रेंड्स हम लोगों ने दो न्यूमेरिकल्स कर लिए हैं। एक और देख लेते हैं, तीसरा न्यूमेरिकल। यहाँ पे क्या बोला गया है देखिए, rectify the following errors, fifteen thousand for repair were made debited to building account. तो यहाँ पे आपने क्या किया, मान लीजिए कुछ रिपेयर का काम करवाया होगा, आपकी जो ऑफिस में कुछ रिपेयर का कुछ काम होगा, कोई भी रिपेयर का काम हो, हो सकता है, तो पंद्रह हजार की रिपेयर कराई, ठीक है, were debited to building account. तो रिपेयर अकाउंट अलग होता है, तो रिपेयर अकाउंट में एंट्री करने के बदले आपने बिल्डिंग अकाउंट में एंट्री कर दिया। तो गलत चीज क्या की बिल्डिंग अकाउंट में, और सही चीज क्या था रिपेयर अकाउंट, ये राइट था, ठीक है, करेक्ट था। तो पहले हम करेक्ट एंट्री करेंगे फिर हम रॉन्ग एंट्री करेंगे। तो पंद्रह हजार फॉर रिपेयर्स, पंद्रह हजार आपने रिपेयर के लिए दिए। तो आपका मान लीजिए ऑफिस है, यहाँ पे आपने कुछ काम वाम कराया, उसके लिए आपने, उसके लिए आपने पंद्रह हजार रुपये दिए, ठीक है। तो रिपेयर क्या है आपके लिए, रिपेयर एक तरीके का आपका खर्चा है, रिपेयर क्या आपके लिए खर्चा है, एक्सपेंस है। रिपेयर को क्या नाम देंगे फ्रेंड्स, रिपेयर को आप क्या बोल सकते हैं, क्या ये असेट है कोई? नहीं। पंद्रह हजार को तुम नाम देंगे कि पंद्रह हजार कैश है, तो ये हमारा एक असेट है, तो यहाँ पे तो रियल अकाउंट का रूल लागू होगा। लेकिन रिपेयर ये खर्चा है, इसको क्या बोलोगे, खर्चे को क्या नाम, कोई ये ह्यूमन बीइंग भी नहीं है ना, ये कोई असेट है, तो ये क्या बचा, रिपेयर हमारे लिए खर्चा बचा, ये एक्सपेंस बचा, इसीलिए इस पे नॉमिनल अकाउंट का रूल लागू होगा, जो बोलता है debit all expense and losses, जो भी एक्सपेंस हो रहा है उसको डेबिट कीजिए, credit all income and gain, कुछ भी इनकम हो रही है उसको क्रेडिट कीजिए, ये हमारा रिपेयर अकाउंट का रूल बोलता है, ठीक है। तो पंद्रह हजार रुपये आपने दिए, तो आपके ऑफिस से आपने पंद्रह हजार रुपये पे किए, तो पंद्रह हजार रुपये क्या हुए, आउट हुए, कैश आउट हुआ। फिर आपने करवाई क्या, आपने रिपेयर कराई, तो पंद्रह हजार पे तो आपका रियल अकाउंट का रूल लागू होगा, लेकिन जो आपने रिपेयर कराई है वहां पे जो तीसरा है ना नॉमिनल अकाउंट, वो वाला रूल लागू होगा, ठीक है। तो पंद्रह हजार रुपये बाहर गए, कैश गया, तो रियल अकाउंट का रूल क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, वो बोलते हैं डेबिट व्हाट कम्स इन, अगर कुछ आ रहा है तो इन कीजिए, कुछ जा रहा है तो आउट कीजिए, ठीक है। Debit what comes in, credit what goes out. तो यहाँ पे क्या हो रहा है फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या हो रहा है, पंद्रह हजार आपने बाहर किए हैं तो ये आउट हो रहे हैं, तो आउट हो रहे हैं तो इसकी एंट्री कहाँ पे होगी, क्रेडिट में होगी। तो पंद्रह हजार जो कैश की एंट्री ये तो हमारी क्रेडिट साइड में होगी, ठीक है। तो पंद्रह हजार को हम क्रेडिट में एंट्री करेंगे। बट ये जो रिपेयर है इसको कहाँ करेंगे, देखिए रिपेयर हमारे लिए एक्सपेंस, खर्चा है, ये खर्चे पे नॉमिनल रूल लागू, लागू होता है। नॉमिनल कहता है debit all expense and losses, तो जो हमारे एक्सपेंस हो रहे हैं, खर्चे हो रहे हैं, उसको डेबिट कीजिए। Credit all income and gain, income तो कुछ नहीं हो रहा है यहाँ पे, सिर्फ खर्चे हो रहे हैं रिपेयर की फॉर्म में, तो डेबिट हो जाएगा रिपेयर का अकाउंट, तो रिपेयर अकाउंट हो जाएगा डेबिट और आपका कैश अकाउंट पंद्रह वाला हो जाएगा आपका क्रेडिट। तो इसकी करेक्ट एंट्री ऐसी होगी फ्रेंड्स, रिपेयर अकाउंट, ये हम करेक्ट एंट्री लिख रहे हैं, repair account debited to cash account कितने से? फिफ्टीन थाउजेंड से। तो ऐसे लिखा जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड और यहाँ पे लिख देंगे फिफ्टीन थाउजेंड। ये हमारी है correct entry, C correct entry. अब इसकी हमें रॉन्ग एंट्री भी लिखनी रहेगी, तो रॉन्ग एंट्री को हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं फ्रेंड्स ऊपर। तो यहाँ पे बोला है कि डेबिटेड टू बिल्डिंग अकाउंट, तो डेबिट करना चाहिए था रिपेयर अकाउंट को, लेकिन गलती से बिल्डिंग अकाउंट को डेबिट कर दिया, गलती की बिल्डिंग अकाउंट को, ठीक है। तो बिल्डिंग अकाउंट को डेबिट कर दिया, तो लिखते, लिखना पड़ेगा बिल्डिंग अकाउंट डेबिट और गया किससे? कैश से, टू कैश, कितना? वही फिफ्टीन थाउजेंड। तो ये हमारी, ये यहाँ पे लिखना था स्पेस नहीं, तो मैं इसलिए इधर ही लिख रही हूँ फ्रेंड्स यहाँ पे, क्योंकि थोड़ी जगह छोड़नी होती है ना नेक्स्ट कॉलम के लिए, ऐसा लिखते हैं। तब इनको कंपेरिजन कीजिए, टू कैश है और यहाँ पे टू कैश है, मैच कर गया, कोई प्रॉब्लम नहीं। क्या मैच नहीं किया? ये रॉन्ग एंट्री हमें ठीक करनी पड़ेगी। बिल्डिंग अकाउंट जो डेबिट हुआ है उसको करेक्ट रेक्टिफाई करना पड़ेगा। कैसे करेंगे? डेबिट हुआ है तो उसका रेक्टिफिकेशन उसको क्रेडिट कर दीजिए बस। तो यहाँ की जो डेबिट एंट्रीज को एज इट इज लिखेंगे, करेक्शन रहेगा आपका repair account debit, repair account debit. ये जो आपका बिल्डिंग अकाउंट आपने डेबिट किया ना, इसको रेक्टिफाई करना होगा, क्योंकि ये तो हमारी रॉन्ग एंट्री हो गई ना, उसको करेक्ट करने के लिए हम जो डेबिट हो रहा है उसको क्रेडिट करेंगे। तो बिल्डिंग अकाउंट जो डेबिट हो रहा है इसको हम क्रेडिट करेंगे, to building account, to building account कितने से फ्रेंड्स? फिफ्टीन थाउजेंड से। तो फिफ्टीन थाउजेंड यहाँ लिखेंगे और यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। तो इस तरह से इसकी एंट्रीज को किया जाएगा, ये हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा, क्योंकि हमने इसको कैसे रेक्टिफाई किया, ये यहाँ पे डेबिट हो रहा था ना और ये रॉन्ग एंट्री थी, तो उसको ठीक करने के लिए इसको क्रेडिट करना पड़ेगा। तो क्रेडिट के लिए कैसे लिखते हैं फ्रेंड्स? टू लिख के उसका नाम लिखेंगे बिल्डिंग, और थोड़ी जगह छोड़ के यहाँ पे इसकी एंट्री को लिखा जाएगा। तो आपके ऑप्शंस में होगा कि repair account debit by building account credit या building account debit by repair credit, तो कौन सा ऑप्शन सही है? तो चारों में से जहाँ पे ये ऑप्शन मिलेंगे ना आपको दो, वो आपका करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है। तो दो तीन न्यूमेरिकल हमने देखे, एक और देख लेते हैं। रेक्टिफाई द फॉलोइंग एरर्स। इस न्यूमेरिकल में क्या बोला गया friends, ten thousand withdrawn by proprietor. तो प्रोप्राइटर कौन होता है? जो सिंगल कंपनी का मालिक होता है उसको प्रोप्राइटर बोला जाता है। तो दस हजार रुपये प्रोप्राइटर ने विड्रॉ किए for his personal use has been debited to office. तो आप लोग जानते हैं ना, कंपनी का एक कंसेप्ट होता है कि प्रोप्राइटर जो भी चीज़ें कंपनी से ले रहा है उसको कंपनी के लिए एक तरह से लोन माना जाता है, या जिसको हम एक नाम देते हैं ड्रॉइंग्स, ड्राइंग बोलते हैं उसको, कि प्रोप्राइटर ने कुछ पैसा निकाला है, वो एक तरह से लोन के तौर पे होता है, ठीक है। तो ड्राइंग्स आप उसको बोल सकते हैं। तो दस हज़ार रुपये विड्रॉ किए हैं आपने प्रोप्राइटर ने, तो यहाँ पे दो अकाउंट है, एक तो कैश और दूसरा प्रोप्राइटर ने जो विड्रॉ किया उसको बोला जाता है ड्राइंग्स, ठीक है। तो उसने अपने पर्सनल यूज के लिए निकाला था और उसके लिए हमने उसकी एंट्री गलती से ऑफिस एक्सपेंस में कर दी, मतलब खर्चा था प्रोप्राइटर का अपना खर्चा, लेकिन उसकी एंट्री हमने ऑफिस एक्सपेंस वाले अकाउंट में कर दी है। तो हमने यहाँ पे गलत एंट्री की है, इसको हमें रेक्टिफाई करना पड़ेगा। तो कैसे कर लेंगे फ्रेंड रेक्टिफाई? पहले हम करेक्ट एंट्री लिखते हैं। तो दस हज़ार रुपये अगर विड्रॉ किए हैं तो देखिए यहाँ हुआ क्या होगा, ऑफिस के पास से दस हज़ार रुपये बाहर गए होंगे, दस हज़ार कैश क्या होगा, आउट हुआ होगा। तो वही सेम रियल अकाउंट का रूल है, debit what comes in, credit what goes out. तो जो गोज आउट है उसको हमें करना है क्रेडिट, तो यहाँ पे कैश अकाउंट हो जाएगा क्रेडिट, ठीक है, क्रेडिट, तो एंट्री हो जाएगी। और डेबिट क्या होगा, प्रोप्राइटर का अकाउंट। जो ड्राइंग्स है, ड्राइंग्स एक तरह से क्या है, वो जो जो भी चीज़ें वो कंपनी से ले रहा है, ड्राइंग्स एक तरह से वो खर्चा है कंपनी के लिए, ठीक है। तो क्योंकि ये कंपनी के लिए खर्चा है तो debit all expense and losses, debit all expense and नहीं नहीं प्रोप्राइटर को यहाँ पे हम नॉमिनल नहीं बल्कि फ्रेंड्स पर्सनल अकाउंट मानेंगे, क्योंकि वो एक इंडिविजुअल जो है पैसा लेके जा रहा है, ठीक है। पर्सनल अकाउंट का रूल लागू होगा, debit the receiver credit the giver. तो प्रोप्राइटर कौन है, रिसीवर है कि गिवर है? तो उसको पैसा मिल रहा है ना, वो दस हजार ले रहा है तो वो रिसीवर है, तो debit the receiver credit the giver. तो रूल लागू होगा debit the receiver credit the giver, क्योंकि जो रिसीव करता है उसके अकाउंट को डेबिट करना है, तो वो पैसा लेके जा रहा है तो उसके अकाउंट को डेबिट करना है। तो प्रोप्राइटर की जो ड्राइंग्स होती है उसको क्या बोलते हैं, जो भी वो पैसा कुछ निकालेगा विड्रॉ, उसको ड्राइंग्स अकाउंट के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो जो ड्राइंग्स अकाउंट है उसमें क्या करना होगा, वो है रिसीवर, वो रिसीव कर रहा है ना, तो उसको डेबिट करना पड़ेगा। तो इसकी करेक्ट एंट्री होगी drawing account, drawings account debit और टू कैश, कैश तो क्रेडिट हो रहा है तो टू कैश ऐसे लगाएंगे, कितने से फ्रेंड्स, वो है आपका टेन थाउजेंड। तो यहाँ पे टेन थाउजेंड आएगा, यहाँ पे टेन थाउजेंड, ये करेक्ट एंट्री है, ठीक है। अब रॉन्ग एंट्री इसका क्या रहेगा, रॉन्ग एंट्री क्या हुआ कि ऑफिस एक्सपेंस के अकाउंट से उसको डेबिट कर दिया, यानी हमें लिखना चाहिए था drawing account debit to cash, लेकिन हमने रॉन्ग एंट्री क्या की, ऑफिस एक्सपेंस को डेबिट कर दिया। भले ही खर्चा उसका खुद का है लेकिन हमने उसको ऑफिस का एक्सपेंस दिखा दिया। तो अगर ऑफिस का एक्सपेंस दिखाया तो यहाँ पे फिर से आपका तीसरा जो रूल है ना वो लागू होगा, जो कि हमारा नॉमिनल अकाउंट। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, तीनों गोल्डन रूल ऑफ ACCOUNTING एक ही क्वेश्चन में आपके लागू हो गए। दस हजार कैश की वजह से डेबिट what comes in वाला पहला रूल लागू हुआ, फिर ये पर्सन की वजह से आपका पर्सनल अकाउंट का रूल लागू हुआ, एक्सपेंस की वजह से आपका नॉमिनल अकाउंट का रूल लागू हुआ। नॉमिनल अकाउंट क्या बोलता है, debit all expense and losses, जो भी एक्सपेंस हो रहा है उसको डेबिट कीजिए, क्रेडिट ऑल इनकम। तो यहाँ पे तो कुछ इनकम की बात ही नहीं हो रही, यहाँ तो सिर्फ खर्चे की बात हो रही है, ठीक है, उसके ऑफिस एक्सपेंस की बात हो रही है, तो इस अकाउंट को डेबिट करना रहेगा, ठीक है, और क्रेडिट तो आपका कैश रहेगा ही। तो रॉन्ग एंट्री क्या है, debit expense account to cash, कितने से फ्रेंड्स, टेन थाउजेंड से। ये रॉन्ग एंट्री हो गई और ये करेक्ट। अब इसको ठीक करने के लिए देखना पड़ेगा, to cash to cash match कर गया, ये जो एंट्री ये मैच नहीं की, ये डेबिट है तो उसको सही करने के लिए इसको क्रेडिट करना पड़ेगा, क्योंकि ये रॉन्ग साइड है ना, ये गलत है, तो उसको ठीक करने के लिए क्रेडिट करना पड़ेगा। तो ये जो ड्राइंग अकाउंट डेबिट है, ड्राइंग अकाउंट डेबिट, ये तो सही था, और यहाँ पे नीचे आ जाएगा टू एक्सपेंस और यहाँ लिख देंगे टेन थाउजेंड टेन थाउजेंड।
इसके साथ ही आपका रेक्टिफिकेशन हो जाएगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए हो क्या रहा है कि दस हज़ार रुपये प्रोप्राइटर ने निकाले हैं। तो जब दस हज़ार रुपये प्रोप्राइटर निकालता है तो उसको ड्राइंग्स अकाउंट में एंट्री की जाती है और कैश में की जाती है, क्योंकि कैश गया। तो कैश यहाँ से चला गया तो कैश है आपका रियल अकाउंट, क्योंकि वो एक असेट है। तो असेट पे रियल अकाउंट का रूल लागू होता है। रियल अकाउंट का जो गोल्डन रूल है वो ये बोलता है डेबिट व्हाट कम्स इन, जो आएगा तो उसको डेबिट करना है, जो जाएगा तो उसको क्रेडिट करना है। ठीक है, तो दस हज़ार रुपये निकालने से कैश जो है कंपनी से बाहर गया, तो इसीलिए कैश वाले अकाउंट को हमें क्रेडिट करना है। तो एंट्री हो जाएगी टू कैश, क्रेडिट साइड हमने एंट्री कर दी। फिर अब डेबिट किसको करना पड़ेगा, जो प्रोप्राइटर का अकाउंट है जिसको ड्राइंग्स बोला गया है। ड्राइंग्स प्रोप्राइटर एक पर्सनल पर्सन है, ठीक है, पर्सनल कोई भी जो पर्सन है अगर वो रिसीवर है तो डेबिट करना है, गिवर है तो क्रेडिट करना है, क्योंकि पर्सनल अकाउंट का नॉमिनल रूल ये बोलता है debit the receiver credit the giver. तो ये जो प्रोप्राइटर है पैसे लेके जा रहा है, ये रिसीवर है गिवर है, क्योंकि ये पैसे लेके जा रहा है तो ये होगा रिसीवर, इसीलिए इसके अकाउंट को डेबिट करना है। तो प्रोप्राइटर के अकाउंट का नाम रखा जाता है ड्राइंग्स अकाउंट, अगर अगर वो कुछ विड्रॉ कर रहा है तो ड्राइंग्स अकाउंट को करना है डेबिट और इस कैश वाले को करना है क्रेडिट। कितने से, टेन थाउजेंड से। तो ये हमारी करेक्ट एंट्री हो जाएगी। रॉन्ग एंट्री क्या रहेगा फ्रेंड्स, रॉन्ग एंट्री में देखिए ऑफिस एक्सपेंस को हमने डेबिट कर दिया, तो रॉन्ग एंट्री में हमने क्या किया, कैश का क्रेडिट तो कुछ नहीं किया, बट जो आपका जो प्रोप्राइटर था उसके बदले हमने ऑफिस एक्सपेंस अकाउंट को डेबिट किया। पर वो डेबिट क्यों होगा उसका भी मैंने आपको रीजन बताया। ऑफिस एक्सपेंस होता है नॉमिनल अकाउंट, जो कि है तीसरा गोल्डन रूल ऑफ ACCOUNTING. तीसरा गोल्डन रूल ऑफ ACCOUNTING बोलता है debit debit all expense and losses. तो ये जो प्रोप्राइटर पैसा लेके जा रहा है ये क्या है, ये एक्सपेंस ही तो है ना, कंपनी के लिए क्या है, ये एक्सपेंस है, खर्चा है ये, क्योंकि ये कंपनी के लिए खर्चा है तो इसीलिए ये डेबिट होगा। ठीक है, तो इसीलिए जो प्रोप्राइटर का अकाउंट है, सॉरी ये जो एक्सपेंस अकाउंट है ये डेबिट होगा टू कैश। तो कैश से कैश मैच कर जाएगा, ड्राइंग अकाउंट डेबिट ये एज इट इज रहेगा, और जो आपका एक्सपेंस अकाउंट डेबिट है उसको क्रेडिट करना पड़ेगा। ठीक है, इसके साथ इसका रेक्टिफिकेशन हो जाएगा। एक और न्यूमेरिकल देख लेते हैं फ्रेंड्स, थोड़ा सा डिफिकल्ट टाइप का वो इसमें रख लेते हैं, उससे आपको थोड़ा आइडिया इसमें लग जाएगा। देखिए, rectify the following errors. Credit sales to Mohan, आपने क्या किया, मोहन को क्रेडिट सेल्स की पर रिकॉर्डेड इन परचेज बुक। इसकी पहले करेक्ट एंट्री करेंगे। क्रेडिट सेल्स टू मोहन, तो इसकी करेक्ट एंट्री क्या होगी, मोहन क्यों कौन है, मोहन एक इंडिविजुअल है, तो इसके ऊपर पर्सनल अकाउंट का रूल लागू होगा। ये एक इंडिविजुअल है तो पर्सनल अकाउंट का रूल लागू होगा। पर्सनल अकाउंट का रूल कहता है debit the receiver, debit the receiver, credit the giver. जो रिसीव कर रहा है, जिसको कुछ मिल रहा है तो उसको डेबिट कीजिए, जो कुछ दे रहा है तो उसको क्रेडिट कीजिए। ठीक है, ये अकाउंट का रूल कहता है। अब यहाँ पे सेल्स हो रही है, तो सेल्स बताइए ये हमारे लिए क्या होंगी। तो पहले हम बताएंगे कि जो मोहन है, मोहन को credit sales to Mohan, Mohan को हम सेल्स कर रहे हैं कितने की, सात हज़ार की। ठीक है, मतलब कुछ सामान बेच रहे हैं। तो मोहन कौन है यहाँ पे, वो रिसीवर है कि गिवर है? तो यहाँ पे मोहन क्या कर रहा है, वो है रिसीवर। क्यों? क्योंकि वो हमसे चीज़ों को खरीद रहा है, तो मोहन है रिसीवर। क्योंकि मोहन रिसीवर है तो यहाँ पे मोहन का अकाउंट डेबिट किया जाएगा, तो मोहन का अकाउंट डेबिट हो जाएगा कितने से, सात से। तो डेबिट की एंट्री हो गई। तो क्रेडिट सेल्स, अब क्रेडिट सेल्स की एंट्री कहाँ पे करनी है, जो सेल्स है यहाँ पे हमारा नॉमिनल अकाउंट ऑफ रूल लागू होगा।
नॉमिनल अकाउंट बोलता है debit all expense and losses, credit all income and gains. अगर कुछ भी एक्सपेंस हो रहा है, लॉस हो रहा है तो डेबिट कीजिए, अगर कुछ इनकम हो रही है तो क्रेडिट कीजिए। हम भले उधार में कुछ सामान सेल्स कर रहे हैं मोहन को, पर सेल्स तो कर रहे हैं ना, ये हमारे लिए इनकम है। क्योंकि ये हमारे लिए इनकम है तो ये अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। तो इस केस में ये अकाउंट हो जाएगा क्रेडिट। तो डेबिट होगा मोहन का अकाउंट, क्रेडिट होगा हमारा सेल्स का अकाउंट। ठीक है, तो इसकी एंट्री कैसे की जाएगी फ्रेंड्स, इसकी एंट्री पहले डेबिट को लिखते हैं ना, तो लिखिए मोहन अकाउंट डेबिट। क्रेडिट के लिए सी आर नहीं लिखते बल्कि टू लिखते हैं, टू सेल्स कितने से, सेवन थाउजेंड। तो सेवन थाउजेंड यहाँ लिखेंगे और थोड़ा स्पेस छोड़ के यहाँ लिखेंगे। ठीक है, तो ये हमने करेक्ट एंट्री कर दी है। अब हुआ क्या, were recorded in purchase book, तो हमने क्या कर दिया, उसकी एंट्री परचेस बुक में कर दी। परचेस क्या है, कुछ भी आप परचेस कर रही है आपके लिए क्या है, खर्चा है। परचेस क्या है, ये आपके लिए खर्चा है। तो फिर से नॉमिनल रूल बोलता है debit all expense and losses, जो भी आपका खर्चा हो रहा है, लॉस हो रहा है तो उसको डेबिट कीजिए। तो जो परचेस अकाउंट है वो हो जाएगा हमारा डेबिट। और जो आपकी आ, किससे आपने किया है, जो credit sales to Mohan, Mohan से आपने किया है, तो इसमें बोला कि परचेसेस, यानी हमने जो है मोहन से मोहन से हमने परचेसेस किए, चीजें हमने उसको बेची है पर हमने एंट्री कर दिया कि हमने उससे परचेस की, किससे, मोहन से परचेस की है। तो रॉन्ग एंट्री के हिसाब से जो मोहन है वो उससे हम परचेस कर रहे हैं क्योंकि हमने परचेस बुक में एंट्री की है। तो परचेस अकाउंट तो हमें डेबिट दिखाना है, क्रेडिट किसको दिखाना होगा, मोहन को। बट हम क्रेडिट मोहन को क्यों दिखाएंगे, क्योंकि हमने मोहन को सामान बेचा लेकिन हमने अपनी एंट्री की कि हमने मोहन से सामान खरीदा, परचेस किया है। तो परचेस किए तो परचेस हमारे लिए खर्चा है, क्योंकि ये खर्चा है तो नॉमिनल के हिसाब से इसकी डेबिट एंट्री होगी। पर ये खर्चा मतलब हमने किससे खर्च, क्यों खरीद, खर्चा किया, क्योंकि हमने मोहन से खरीदा, ऐसा इसमें लिखा है कि हमने परचेस किए, किससे, मोहन से। मोहन कौन है, मोहन एक इंडिविजुअल, तो इसके लिए पर्सनल अकाउंट का रूल लागू होगा। तो जो रॉन्ग एंट्री हुई उसके हिसाब से मोहन कौन है, मोहन है हमारा पर्सनल, और इसका रूल कहता है डेबिट द रिसीवर, अगर कोई रिसीव कर रहा है तो उसको डेबिट कीजिए, क्रेडिट द गिवर, अगर कोई कुछ दे रहा है, कोई हमें कुछ दे रहा है तो उसको क्रेडिट कीजिए। तो इसके हिसाब से जो रॉन्ग एंट्री हुई उसके हिसाब से हमने परचेस की है, तो परचेस किए तो खर्चा हो गया, तो खर्चा वाला अकाउंट क्या होता है, डेबिट होता है। तो इसीलिए परचेस वाला अकाउंट होगा डेबिट। किससे खरीदे हमने, मोहन से खरीदा है। तो जो मोहन है ना यहाँ पे फ्रेंड्स, तो मोहन है हमारे लिए गिवर, क्यों, क्योंकि हमने उससे खरीदा तो वो हमारे लिए गिवर होगा, क्योंकि वो गिवर होगा मोहन, तो इसलिए मोहन अकाउंट को क्रेडिट करना पड़ेगा। सो रॉन्ग एंट्री हो जाएगी purchase account debit to Mohan account, ये हमारी रॉन्ग एंट्री है, ये गलत एंट्री है। कितने से, वही सेम सात हजार से, ये रॉन्ग है, इस रॉन्ग को ठीक करना पड़ेगा। कैसे करेंगे, देखिए जो राइट एंट्री पहले उसको देखेंगे। Mohan account debit seven thousand to sales, ये सही एंट्री है, करेक्ट एंट्री, ठीक है। अब पहले हम देखेंगे टू मोहन, यहाँ पे टू सेल्स मैच नहीं कर रहा, यहाँ पे परचेस अकाउंट, यहाँ पे मोहन अकाउंट बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहा। जैसे बाकी क्वेश्चन में तो हमारा कुछ ना कुछ फिफ्टी परसेंट तो मैच कर ही रहा था एटलीस्ट। देखिए जैसे कैश से कैश मैच कर रहा था, तो सिर्फ एक ही चीज को हमें रेक्टिफाई करना पड़ा, पर इस केस में ये भी नहीं मैच कर रहा, ये भी नहीं मैच कर रहा इस वाले केस में, ठीक है। देखिए ना डेबिट साइड मैच कर रहा है ना क्रेडिट। टू मोहन कहाँ पे देखिए टू सेल्स है, मैच नहीं कर रहा। फिर परचेस अकाउंट डेबिट है, यहाँ पे मोहन अकाउंट डेबिट है, कुछ भी मैच नहीं कर रहा। तो यहाँ पे पूरा हंड्रेड परसेंट ये भी गलत है, ये भी गलत है, हमें दोनों को रेक्टिफाई करना पड़ेगा, डबल डबल यहाँ पे हो जाएगा। तो कैसे करेंगे? सिंपल सा तरीका है, डेबिट वाला है तो उसको क्रेडिट कर दीजिए और जो क्रेडिट वाला है उसको डेबिट कर दीजिए और यहाँ पे उसकी एंट्री लिख दीजिए, बात खत्म, बहुत सिंपल है, ठीक है। तो किसको हमें पहले हम डेबिट की एंट्री लिखते हैं ना, तो पहले हम डेबिट लिखेंगे। डेबिट वाली एंट्री क्या है, जो मोहन था वो यहाँ पे क्रेडिट था तो उसको डेबिट करना पड़ेगा, तो मोहन तो पहले से है ही, तो इस मोहन की एंट्री यहाँ पे हो जाएगी एक और की। उसको दो बार लिखने से अच्छा क्या होता है मैं आपको बता देती हूँ। पहले हम पहले पहले हम रेक्टिफाई करते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगी इसको लिखते कैसे। तो जो पहले से लिखा हुआ है डेबिट उसको एज इट इज लिखना है, और जो हमने ये जो रेक्टिफाई किया जो क्रेडिट में था ना मोहन, उसको डेबिट करके हमने ये रेक्टिफाई, ये मैं आर लिख देती हूँ, ये हमारा रेक्टिफाई वाला है। फिर टू सेल्स तो पहले से था ही, और ये जो हमारा परचेस अकाउंट डेबिट हुआ है इसको हम क्रेडिट करेंगे तो टू परचेस अकाउंट, तो ये हमारा रेक्टिफाई वाला। तो मैंने रेक्टिफाई वाले की भी एंट्री फ्रेंड्स लिख दी है। तो मोहन मोहन ऐसे दो बार नहीं लिखा जाता, उसके बदले में अमाउंट कितना था, सात हज़ार था, तो इसकी एंट्री भी होगी सात हज़ार, इसकी एंट्री भी होगी सात हज़ार। तो इसको लिखने का तरीका फ्रेंड्स ऐसे होता है, मोहन की एंट्री दो बार नहीं लिखी जाती, इसको लिखने का तरीका ऐसे होता है कि मोहन को एक ही बार लिख के चौदह हज़ार लिखा जाएगा, ठीक है। तो इसकी एंट्री इस तरह से होगी फ्रेंड्स कि मोहन अकाउंट डेबिट, दो बार नहीं बल्कि एक ही बार लिखेंगे, इन अमाउंट को ऐड कर देंगे, सात और सात चौदह, फोर्टीन थाउजेंड डेबिट में एंट्री होगी। क्रेडिट में दो एंट्रीज होगी, एक होगा टू सेल्स और दूसरा होगा टू परचेज। टू सेल्स इसकी एंट्री होगी सात हज़ार और एक होगा टू परचेज, इसकी एंट्री होगी सात हज़ार। तो डेबिट और क्रेडिट साइड मैच करना चाहिए ना, सात और सात चौदह और ये भी चौदह मैच कर गया। तो इस तरीके से इसकी एंट्री को किया जाता है। आई होप आपको थोड़ा सा इसमें आइडिया लगा होगा कि किस तरह से जब पूरे में रेक्टिफ, मतलब जैसे तो पहले वाले जो हमने चार पांच देखे उसमें सिर्फ एक ही था रेक्टिव, एक ही एरर था, मतलब एक ही तरफ एरर आ रहा था। इस वाले में आपने देखा ये भी एरर है, ये भी एरर है, डेबिट भी एरर है, क्रेडिट भी एरर। जब दोनों ही एरर हो तो उसको किस तरह से करते हैं वो हमने लास्ट वाले इस न्यूमेरिकल में देखा है। शॉर्ट में थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, इसके साथ ये वीडियो फिर हम कंप्लीट करेंगे। देखिए friends, credit sales to Mohan seven thousand were recorded in purchase book. तो हमने उधार में सामान बेचा मोहन को सात हज़ार, उसकी एंट्री हमने परचेज में, मतलब हम बेच रहे हैं और दो रजिस्टर है, एक है सेल्स रजिस्टर जहाँ पे हम बेचने की एंट्री करते हैं और एक है परचेज जहाँ पे हम खरीदने की एंट्री करते हैं। हमने मोहन से, मोहन को बेचा सामान, उसकी एंट्री हमें इस रजिस्टर में करनी थी, हमने गलती से परचेज वाले में कर दी, तो हमने डबल मिस्टेक यहाँ पे की है, ठीक है। तो उसको कैसे हम रेक्टिफाई करेंगे, देखिए जब आप कुछ सेल्स कर रहे हैं किसी को तो सामान आपके पास से जा रहा है तो ये आपके लिए खर्चा है। तो नॉमिनल रूल कहता है debit all expense and losses, क्योंकि ये हमारे लिए खर्चा है तो सेल्स अकाउंट हो जाएगा debit all expense and losses, क्योंकि सॉरी जो सेल्स है वो हमारे लिए खर्चा नहीं, वो हमारे लिए कमाई है। दुकान वाला सामान बेचता तब तो उसकी कमाई होती ना, तो ये उसके लिए इनकम है, तो इसीलिए इसकी एंट्री हम क्रेडिट में करेंगे। सेल्स वाले की एंट्री होगी क्रेडिट में। मोहन की एंट्री डेबिट में क्यों की जा रही है फ्रेंड्स, क्योंकि मोहन एक पर्सन है। पर्सनल का जो आपका गोल्डन रूल है वो ये बोलता है debit the receiver credit the giver, यानी जिसको पैसा मिल रहा है, सॉरी जो दे रहा है तो उसको डेबिट कीजिए, जो ले रहा है उसको क्रेडिट कीजिए। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, मोहन को सामान मिल रहा है, वो हमसे सामान खरीद के जा रहा है, हम उसको सेल कर रहे हैं, तो मोहन कौन है, रिसीवर है। क्योंकि ये रिसीवर है इसीलिए इसकी डेबिट में एंट्री की जाएगी। तो करेक्ट एंट्री होगी Mohan account debit to sales account, जो मैंने यहाँ लिखा Mohan account debit to sales, ये करेक्ट एंट्री होगी। कितने से, सेवन थाउजेंड से। रॉन्ग एंट्री देखते हैं, रिकॉर्डेड इन परचेस बुक। हमने परचेस मतलब कुछ खरीदना, कुछ आप खरीद रहे हैं तो वो आपके लिए क्या है, खर्चा है, क्योंकि ये आपके लिए एक्सपेंस है तो इसकी एंट्री होगी डेबिट में, तो परचेस वाले की एंट्री हो जाएगी डेबिट में। और किससे आप परचेस कर रहे हैं, मोहन से, तो मोहन से परचेस कर रहे हैं तो मोहन आपको कौन दे रहा है, मोहन आपके लिए गिवर। तो मोहन के केस में, इस वाले रॉन्ग के केस में मोहन आपके लिए गिवर, क्योंकि उसी से आप परचेस कर रहे हो, तो मोहन है गिवर, क्योंकि वो गिवर है इस वाले रॉन्ग एग्जाम्पल में, तो इसकी एंट्री हो जाएगी क्रेडिट मोहन अकाउंट, क्योंकि वो इस केस में गिवर है। तो purchase account debit to Mohan account credit. तो यहाँ पे देखिए टू मोहन और यहाँ पे है आपका टू सेल्स, मैच नहीं हुआ। यहाँ पे है परचेस अकाउंट डेबिट और यहाँ पे मोहन अकाउंट डेबिट, ये भी मैच नहीं हुआ, कुछ भी मैच नहीं हुआ, तो हमें दोनों को ठीक करना पड़ेगा। तो यहाँ क्या करेंगे, टू मोहन जो आपका क्रेडिट है इसको डेबिट कर लीजिए और जो आपका परचेस अकाउंट डेबिट है इसको क्रेडिट कर लीजिए, तो इससे आपका रेक्टिफिकेशन हो जाएगा। तो टू मोहन आपका यहाँ पे क्रेडिट में तो उसको डेबिट कैसे करेंगे, उसको यहाँ पे जो पुरानी जो हमारी एंट्री है ना करेक्ट, उसी के बगल में लिखेंगे जैसा हम करते आ रहे थे। तो मोहन अकाउंट डेबिट एक पहले से था और एक इसका रेक्टिफिकेशन का एक नीचे आ गया, तो दो एंट्रीज हो जाएंगी सात सात हज़ार की। टू सेल्स पहले से था, फिर ये जो आपका परचेस अकाउंट था आपका डेबिट में, ये नीचे आ जाएगा क्रेडिट में, तो इसकी करेक्ट एंट्री होगी friends Mohan account fourteen thousand to sales to purchase. इसके साथ ही आपका एरर रेक्टिफिकेशन का ये जो लास्ट न्यूमेरिकल है ये कंप्लीट इसमें हो चुका है। कभी भी आप याद रखिए फ्रेंड्स, आपको कभी भी एरर रेक्टिफिकेशन की कोई भी न्यूमेरिकल्स को करना है तो हमेशा आपको एक चीज़ याद रखनी पड़ेगी कि three golden rules of accounting आपको मालूम होने चाहिए। जब तक आप लोगों को three golden rules of accounting नहीं मालूम, उसकी एंट्रीज कैसे करते नहीं मालूम, इन रेक्टिफाई को आप कभी भी नहीं कर पाएंगे। तो सबसे ज़रूरी है three golden rule of accounting. पहला है आपका पर्सनल अकाउंट, दूसरा आपका रियल अकाउंट और तीसरा नॉमिनल अकाउंट। पर्सनल अकाउंट का रूल बोलता है debit the receiver credit the giver. Real का कहता है debit what comes in credit what goes out. Nominal का कहता है debit all expense and losses credit all income and gains. आप इस फॉर्मूले को मेमोराइज कीजिए, समझिए और इससे आपको जो है थोड़ा बहुत आइडिया लगेगा कि किस तरह से इस तरह के न्यूमेरिकल्स को किया जाता है। और इसके साथ ये पार्ट आपका हो गया complete. Thank you so much for watching this video.